हिस्ट्री का सिर्फ एक चैप्टर आ रहा है और उस एक चैप्टर से तुम्हें मिल रहे हैं दस मार्क्स। वहीं ज्योग्राफी में भी दस मार्क्स, बट वहां पर तुम्हें पढ़ने पड़ रहे हैं तीन चैप्टर्स और उन तीन चैप्टर्स में से एक चैप्टर ऐसा है जो लेकर बैठा है सेवन मार्क्स। यार इस वीडियो के बीच में एक ऐड नहीं आएगा, एक ऐड नहीं आएगा तुम्हें डिस्टर्ब करने। बस इस वीडियो को एंड तक, छोटी सी वीडियो एंड तक पूरी देखना तो तुम सब कुछ समझ जाने वाले हो term2 social science के बारे में। यार इस वीडियो के चार सेगमेंट्स हैं। पहला सेगमेंट है sample paper, दूसरा ब्लूप्रिंट, हाँ ब्लूप्रिंट, फिर तीसरा study materials. यहाँ पर free of cost study materials तुम्हें मिलने वाले हैं और the best ever social science materials मिलने वाले हैं। फिर हम देखेंगे एक समझदार strategy इसी वीडियो में कि एनसीईआरटी पढ़ना जरूरी है या नहीं, क्या करना है कि कम से कम टाइम में syllabus तुम्हारा social science का स्वाहा हो जाए। जंप करते हैं इस वीडियो के सेगमेंट वन पे, यानी कि sample paper. अब sample paper में तुम्हें क्या देखना है, देखो यार ये तो पता ही है कि टाइम टू आवर्स मिलेगा, फोर्टी मार्क्स का पेपर है, बट यहां पर देखो पांच सेक्शंस हैं, पांच में से सेक्शन ए जिसमें तुम्हारे वेरी शॉर्ट questions. अब वेरी शॉर्ट questions में तुम्हें पॉइंट में आंसर जरूरी नहीं है कि तुम लिखो, क्योंकि यार दो मार्क्स का क्वेश्चन है, यहां पर तुम दो लाइन में या फिर एक पैराग्राफ में भी अपने आंसर को लिख सकते हो और वो जस्टिफाइड रहेगा। बट वहीं अगर सेक्शन बी में आ जाएं तो सेक्शन बी में जो तुम्हारा तीन मार्क्स का क्वेश्चन है वहां पर तुम्हें तीन पॉइंट लिखना जरूरी पड़ जाएगा। सेक्शन ए जो था, यहाँ पर जो जितने भी क्वेश्चन हैं ये सब तुम्हारे कॉन्सेप्ट के बीच में से हैं कि अगर तुमने चैप्टर पढ़ा है तो तुम लिख लोगे वन लाइनर टू लाइनर आसान क्वेश्चन। वहीं सेक्शन बी तीन पॉइंट्स, जब तुमने चैप्टर का एक टॉपिक अच्छे से पढ़ रखा है, तुम्हें तीनों पॉइंट्स पता है तभी लिख पाओगे। अगर तुम में से किसी ने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व किए हैं तो उन्हें मालूम होगा कि ये जो सेक्शन बी है या फिर सेक्शन सी है, ये दोनों के questions काफी हद तक मैच कर रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, थोड़ा बहुत वर्ड्स चेंज करके होते हैं बट रिपीट होते हैं और बहुत important होते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, खासकर social science के पेपर में। Then section D case based question रहेगा। केस बेस्ड क्वेश्चन में यार तुम आसानी से कर ले जाओगे। देन सेक्शन ई तुम्हारा रहेगा मैप, और मैप बेस्ड क्वेश्चन में यार तुम्हें सारे मैप्स नहीं रट के आने हैं अपने बुक के, बल्कि मैप की एक लिस्ट होती है CBSE की, सिर्फ वही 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 लेबल्स तुम्हें याद करके आने हैं, और वो लिस्ट का पीडीएफ मैं डिस्क्रिप्शन में तुम्हें दे दूंगा, जाकर वहां पे चेक कर लेना। अब हम आ गए सेगमेंट टू पे, जिसमें हम देखने वाले हैं तुम्हारे इस बार के पेपर का अरे ब्लूप्रिंट। हाँ ब्लूप्रिंट। अब ब्लूप्रिंट का मतलब क्या होता है, यानी कि ब्लूप्रिंट ये चीज इसमें यहां पर ये लिखा गया होता है कि किस चैप्टर से कितने मार्क्स के क्वेश्चन तुम्हारे sample paper में है, और यार जिस चैप्टर से जितने मार्क्स के क्वेश्चन तुम्हारे sample paper में हैं उस चैप्टर से उतने ही मार्क्स के क्वेश्चन तुम्हारे बोर्ड एग्जाम में भी आते हैं। CBSE अपना ब्लूप्रिंट फॉलो करता है और इस बार भी प्रोबेबली करेगा।
तो अब हम तुम्हें ये बताना चाहते हैं कि कैसे फायदा उठाना है ब्लूप्रिंट का, कैसे उठाना है। देखो Nationalism in India, यहाँ पे क्या लिख रखा है, टू मार्क्स एक, थ्री मार्क्स एक, चार मार्क्स एक, यानी कि दो मार्क्स का एक क्वेश्चन है, तीन मार्क्स का एक है और चार मार्क्स का एक केस बेस्ड, और फिर एक एम डब्ल्यू यानी कि map work है। तो टोटल टेन मार्क्स का तुम्हारा चैप्टर है Nationalism in India. तो ठीक है, बहुत important चैप्टर है, ये मालूम पड़ता है। बट ज्योग्राफी में मिनरल एनर्जी रिसोर्सेज का सिर्फ एक map work आएगा, एक मार्क्स, तो चलो उसे हटा ही दो। बचे दो chapter, manufacturing industries, lifelines of national economy. तो अब इन दो चैप्टर में कौन सा important है? इसमें सिर्फ एक क्वेश्चन आएगा दो मार्क्स का, तो ये Manufacturing industries सिर्फ दो मार्क्स का चैप्टर है। और वहीं lifeline of national economy है तुम्हारा सेवन मार्क्स का। तो सोच लो कौन सा चैप्टर कितना important है, यही हमें मालूम पड़ता है ब्लूप्रिंट से। Then political science में दोनों बराबर हैं मार्क्स, फिर इकोनॉमिक्स में भी दोनों चैप्टर के मार्क्स बराबर हैं। Then आओ ले चलते हैं तुम्हें अपने study material, study materials पे, जहां पर तुम्हें समझ में आने वाला है कि अब ब्लूप्रिंट को एनालाइज करते हुए कैसे पढ़ना है इन फ्री मटेरियल से। क्या है ये पीडीएफ? ये पीडीएफ की लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, बट रुक जाओ, तुरंत डिस्क्रिप्शन में मत भाग जाया करो, समझ लो कि कैसे इन मटेरियल्स का यूज करना है। ये मटेरियल्स में है क्या? इसमें है सारे previousyearsquestions और सारे important questions, जो कि important यानी कि जो तुम्हारा सारे टॉपिक्स को भी कवर कर लें। यानी कि यहां पर देखो, पहले वेरी शॉर्ट है यानी कि दो मार्क्स वाले हैं, फिर तीन मार्क्स वाले हैं, फिर पांच मार्क्स वाले हैं। और जो पांच मार्क्स में इंक्लूड किया गया है वो तीन मार्क्स में नहीं है, जो टॉपिक तीन मार्क्स में इंक्लूड किया गया है वो दो मार्क्स वाले में नहीं है। ऐसा करके हमने अलग-अलग क्वेश्चन से पूरे के पूरे चैप्टर के हर एक टॉपिक को कवर कर लिया है। यानी कि अगर इस पीडीएफ को पढ़ डाला तो लाइफ झिंगा लाला झिंगा लाला। कैसे? देखो यार, यहां पर तुम्हें क्या करना होगा, मटेरियल्स के सारे जो क्वेश्चन आंसर है इन्हें बिल्कुल याद कर लेना, अच्छे से बिल्कुल रट लेना है। बट अगर तुम्हारे पास एकदम कम टाइम है तो थोड़ा सा ब्लूप्रिंट का यूज करना, ब्लूप्रिंट का यूज करके इन मटेरियल्स को पढ़ना। कैसे? जैसे कि अगर हम इकोनॉमिक्स की बात करते हैं तो मनी एंड credit वाला चैप्टर देखो, इसमें सिर्फ एक टू मार्क्स का और एक थ्री मार्क्स का, टोटल फाइव मार्क्स। तो यहां पर तुम टू मार्क्स और थ्री मार्क्स वालों को ज्यादा प्रायोरिटी देना। फिर आउटकम्स ऑफ democracy में सिर्फ एक लॉन्ग आंसर है पांच मार्क्स का, तो इस चैप्टर में तुम लॉन्ग आंसर को याद करने में ज्यादा फोकस करना, ज्यादा प्रायोरिटी देना, क्योंकि पैटर्न यार फॉलो प्रोबेबली होगा। अगर कम टाइम हो तो ही इस तरह से बिल्कुल स्ट्रिक्टली पैटर्न फॉलो करना, वरना सारे के सारे questions important हैं और इसीलिए मैंने मेहनत कर करके ये सारे पीडीएफ बनाए हैं।
तो क्या नाचूं मैं? <laughs>
अब हम आ चुके हैं strategy, समझदार strategy की क्या करना है कि कम से कम टाइम में तुम प्रिपेयर कर लो अपना socialscience का syllabus. हाँ syllabus कैसे करना है, एनसीईआरटी पढ़ना है कि नहीं, पहला पॉइंट। एनसीईआरटी को बिल्कुल लाइन बाय लाइन रीड मत करना अगर टाइम नहीं है, बिल्कुल एंड में आ चुके हो। अभी जिस टाइम पे वीडियो पब्लिश हुई है अभी तो काफी टाइम है, तुम रीड करो, बट अगर एकदम तुम एंड में देख रहे हो, अभी बहुत देर बाद देख रहे हो ये वीडियो, टाइम नहीं है, तो एनसीईआरटी को रटने मत बैठ जाओ। oneshot लेक्चर्स देखो, मैग्नेट ब्रेन्स, मैग्नेट ब्रेन्स से देखो oneshot लेक्चर्स, और उसके बाद इन पीडीएफ्स को जो मैंने प्रोवाइड किया है बिल्कुल एक एक आंसर को रट लो। social science का मटेरियल्स तुम्हें इस वीडियो में मिल गया, साइंस के मटेरियल्स भी अपलोडेड हैं, मैथ्स के भी मटेरियल्स अपलोडेड हैं, और इंग्लिश हिंदी में चिंता क्यों करनी, क्योंकि इंग्लिश के एनिमेटेड लेक्चर्स डले हुए हैं। एनिमेटेड लेक्चर्स के साथ Worksheets भी इंग्लिश की बिल्कुल इसी तरह से प्रोवाइड की गई है। एक एक आंसर को याद कर लो, oneshot video, then हमारे पीडीएफ्स। इतना अगर तुम कर लेते हो, अगर तुम्हारे पास कम टाइम है तो यार कोई नहीं रोक सकता है तुम्हें social science का पेपर फोड़ के आने से। और मैप्स का भी पीडीएफ तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सब कुछ जब तुम्हारी थाली में प-, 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 परोस परोस दिया है तो किस बात का इंतजार है यार, खा लो ये थाली और सब में थोड़ा शेयर कर करके खाओ, फैला देना ये वीडियो, और कमेंट में जरूर लिखना कि कैसे लगे मटेरियल्स। फिर सब चीज का यूज करे यार, और फिर जाना जा पढ़ ले।